दीप मॉर्निंग क्या हो रहा है इंटरनेशनल market में? मतलब अगर अमेरिकी markets को देखें, कमोडिटी market को देखें, किस तरह के सिग्नल्स यहाँ दिख रहे हैं?
अच्छे सिग्नल्स आ रहे हैं, कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। आज सुबह भी एकदम स्टेबल संकेत हैं। थोड़ी जापान में आपको मुनाफा वसूली दिख रही है, बट ऑलरेडी एक बहुत ही शानदार रैली वहाँ पर आपको आती हुई दिखी है। आ, उनकी कल पॉलिसी आई थी, वहाँ से कोई सरप्राइज नहीं आया है। आज सुबह ट्रेड डेटा है, अच्छा है, इनफैक्ट एक्सपोर्ट्स बढ़कर आए हैं, ट्रेड सरप्लस इनका बढ़कर आया है, तो कोई ऐसी परेशानी नहीं है। एशिया के बाजार भी आपको ठीक ठाक कारोबार दिखाते हुए दिख रहे हैं। गिफ्ट निफ्टी आज ऑफकोर्स बेहतर मूड में दिख रहा है कल की भारी भरकम गिरावट के बाद, तो कोई ऐसी global market से तो आपको परेशानी नहीं आती हुई दिख रही है। अमेरिका की भी बात करें तो एकदम ठीक ठाक कारोबार होते हुए दिखा है। थोड़ा मिला जुला ट्रेंड था, तीन दिन की तेजी में डाउ की जरूर आपको ब्रेक लगते हुए दिखा है। रिकॉर्ड स्तर से आपको सौ अंकों की मुनाफा वसूली दिख रही है, हार्डली एनीथिंग है। जब हमारे बाजार बंद हुए थे तो फ्लैट है, उसके मुकाबले कल सौ अंक डाउ आपके लिए फिसलते हुए दिखाए और बहुत ही छोटी रेंज में कारोबार था, सिर्फ 180 अंक की रेंज में कारोबार था, उसमें भी आपने देखा है हल्की फुल्की गिरावट के साथ ही डाउ बंद हुआ है, एक चौथाई परसेंट ही नीचे था, तो कुछ ऐसी परेशानी वहां से नहीं आई है। S&P 500 ने लगातार तीसरे दिन नया रिकॉर्ड बनाया है, तो वहां पर भी तेजी का ट्रेंड बरकरार है, बरकरार है। Nasdaq में कल आपने अच्छा एक्शन देखा है, स्मॉल कैप्स में थोड़ी मुनाफा वसूली जरूर आती हुई दिखी। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं है, अमेरिकी बाजारों में बिल्कुल स्टेबल संकेत यहां से आपको आते हुए दिख रहे हैं। लार्ज कैप आईटी में आपको जरूर एक्शन दिख रहा है। नतीजों के दम पर कई स्टॉक्स कल रिएक्ट कर रहे थे। थोड़े इकोनॉमी और हाउसिंग से जुड़े सेक्टर्स में आपने कल दबाव देखा है, तो उसकी वजह से थोड़ी वॉलेटिलिटी थी डाउ में, और इसलिए डाउ में आपने ज्यादा सुस्ती आती हुई दिखी है। थ्री एम का शेयर जिसके नतीजे आए थे कल ग्यारह परसेंट वहां पर टूटा है। एक दो और इकोनॉमी से जुड़े कंपनीज के नंबर्स आए थे, जीई के नंबर्स आए थे, वहां पर भी आपने थोड़ा प्रेशर देखा है। बट उसके सामने आईटी का ट्रेंड बरकरार है। netflix के नतीजे आपको बाजार बंद होने के बाद आते हुए देखें। बाजार के दौरान तो netflix सिर्फ डेढ़ परसेंट ऊपर था, बट पोस्ट market trading में यहां पर नौ परसेंट की तेजी आती हुई दिखी है। बहुत ही शानदार नंबर से netflix ने एक करोड़ तीस लाख नए ग्राहक कंपनी ने जोड़े हैं, जो कि अनुमान से काफी ज्यादा है। कुल इनके ग्राहक अब 26 करोड़ के पार हैं, ऑल टाइम हाई पर है। रेवेन्यू ग्रोथ इनकी स्ट्रांग आती हुई दिखी है। तो netflix के शानदार नतीजे आते हुए दिखे, जिसके दम पर पोस्ट market trading में आपने स्टॉक में एक बड़ा उछाल देखा है। आज ऑफकोर्स देखेंगे market में उसका क्या रिएक्शन आता है। तो जो आज सुबह nasdaq फ्यूचर्स में आपको थोड़ी तेजी दिख रही है, उसका योगदान इन netflix के नंबर्स में भी आपको आते हुए दिखेगा। इसके अलावा यूरोप की बात करें, कोई परेशानी वहां पर भी नहीं है। थोड़ा सुस्त कारोबार जरूर था, बट मामूली सी गिरावट लेकर यूरोप बंद हुआ है। कुछ ज्यादा बड़ा एक्शन यहां पर आपको आते हुए नहीं दिखा है। डॉलर इंडेक्स पर रखिएगा नजर, यहां पर मजबूती आपको आती हुई दिख रही है। तो डॉलर इंडेक्स कल थोड़ा स्ट्रेंथन होते हुए दिखा है। 10 साल की बॉन्ड यील्ड आपकी 4.1 परसेंट के ऊपर ही बरकरार है, वहां से कोई ज्यादा ऐसी परेशानी नहीं है। बट इसके बीच कमोडिटीज में थोड़ा उठापटक वाला कारोबार हो रहा है। कच्चे तेल में हमने देखा थोड़ी वॉलेटिलिटी थी, बट एसेंशियली 80 डॉलर के नीचे ही था कल भी कच्चा तेल, और आज सुबह भी वैसे ही संकेत आ रहे हैं, तो कुछ ज्यादा परेशानी वहां पर नहीं है। लिबिया से फ्रेश ऑयल सप्लाई आ रहा है, तो अपवर्ड प्राइसेस पर आपको प्रेशर भी आते हुए दिख सकता है, तो वहां पर कोई ऐसी चिंता बड़ी नहीं आ रही है। सोने में आपने सुस्त कारोबार देखा है, बट चांदी में जरूर कल बाउंस बैक था ढाई महीने के निचले स्तर पर।
बेस मेटल्स पर रखिएगा नजर, यहाँ पर कल अच्छा खासा बाउंस बैक हुआ है, एक से चार परसेंट तक की तेजी आपने अक्रॉस बेस मेटल्स आते हुए देखी है। कॉपर, एल्यूमिनियम दो हफ्ते और लेड दो महीने की ऊंचाई पर आ गए हैं। एक उम्मीद है कि चीन से स्टिमुलस आ सकता है, हालांकि ये खबरें बार बार आ रही हैं, अभी तक कोई ऐसा कॉन्क्रीट मेजर आया नहीं है, बट उम्मीद है कि शायद चीन की तरफ से एक स्टिमुलस आपको आते हुए दिखे। गोल्डमैन सैक्स ने भी कहा है कि global कॉपर सप्लाई टाइट रहने वाला है, तो थोड़ा वहां पर एक्शन बन रहा है। बट ओवरऑल बात करेंगे तो हमारे बाजार कल अपनी चाल में थे, बट global market से कोई परेशानी वाले संकेत नहीं आए हैं। अच्छा खासा कारोबार हो रहा है, थोड़ा नतीजों पर बाजार रिएक्ट कर रहे हैं, बट ऐसी कोई चिंता की बात नहीं है।
ओके, चलिए चिंता की बात नहीं। अब ये देखना होगा कि कल के प्रदर्शन के बाद क्या हमारे market साथ संभलते हैं। धन्यवाद दीप पूरी डिटेल के लिए।